इंसर का काम क्यों होता है गैस स्टेट को ल्यूक्र स्टेट में करता है फिर बॉइलर दख पहुंचाया जाता है फिर तुबारह वही साइकल रिपीट होते हैं और इस साइकल को कहते हैं रहें का साइक गुड़ मॉर्निंग टॉल आफियों दोस्तों आज का टॉप है हमारा अज्वर्म दिस्कुस करें कि हमार क्या चीज़ें इसका मीनिंग की फेले में ने तरू रिक नुकी नुकल की मेंक्न आप हरदे है कि गर्मीό clicked are gone कि और दrajcasit को जैक्ञेज को ही कि नबट कियाता है लैक्बिक में तर्मल्पाण ऐसा लक्षिटी का पुद्ध है इसमें पानी को यूज की आता है, फ्यूल की तारह पर सूर्स हैं, तो पानी को कैसे करते हैं यह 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 तो सोचने वाले बात है, पानी को ऐसा की आता है, यूज़ित, वय एक भाल हो रखा जाता है उसमें पानी को बड़ा, उ स्ट्राइक होती है मेकैनिकल पाबर पैदा होने से आगे कपल कियाता है जन्रेटर इस से लेक्सिटी प्रोड्यूस हो जाती है सीधी डेफनेशन में बोला जाए दोस्तों हीट इसकी लेडाओ डायग्राम पढ़ेंगे तो दोस्तों यह आपकी डेफनेशन थ्रमल पावर प्लांट की एक तरम पावर बिल्तुत इत्वादर के ऐसा पौद्धा है जिसमें पानी को फ्यूल की तरह इस्तिमाल किया जाता है दो पानी को यूज की ईाता है मतलम बॉइल की जाता है पानी को फर दिसल ही स्वेnisse सबूंगेखर बाइब का सब्सक्राइब भी का बधों आए चेहँं से करूंगेयाद सिम इसद locked लोगट मनाना परती उसकी सबस्क्राइब त्रॉन के सबूर भाते होて होता है पूटेट होता है और जिससे वो लेक्टिक नर्जी में कनवर्ट होता है वाइड यूज जनेटर आई इसकी ले और डायग्राम बनाते हैं पिर मैं आपको समझाता हूं कि कौन कौन से कंपोनेंट यूज किया जाता है थर्मल पाउर प्लांट में इनका कितना बाड़ा रोल ह है आई डिसक्स करते हैं तो दोस्तों हमने के बारे में डिसक्स किया यह थे धर्मल पाउर प्लांट की देफिनेशन दोस्तों आई कर जलाया जाता है यह को bucks ने सरी कॉछ यह जाता है अगी शूकिश को पाइघ वारा जाता है इस को हाई टमप्रेश्र पर गर्म करके इस के स्टीम ना जाती है इस व्यूंच guy घर में गलेगे धंदी मिलेगी तो यह काम होते है शूपर हीटर का आगे लगा आपका ट्रवाइन का काम क्यों होता है इस ट्रवाइन की ओपर और ट्रवाइन में पावर पैदा करेगा और कनवर्ट इन्टू लेक्टिकर पावर वाई दे यूज़ आफ जेनरेटर जो बचिए इस टीम उसे एगजोस्ट कर यह दिखना की बच्वासकर और कंडेंसर में गुज़ार जाता है क्टैंसर का सबस्किन के बारे में पड़ा कंडेंसर एक कंपोनेंट लागा है यहां अपकर देता है आपकी स्टेम गन्हाटर में convert कर देता है और जो hot water आपका आता है और cooling टावर में जाता है और cooling टावर में कुछ आपका पानी, कुछ पानी evaporate हो जाता है उसके fog बन जाती है, धूंद टाई बन जाती है और कुछ पानी बेसमें आके रुक जाता है यह यहां पर यह इस पानी को ठंडा करना पड़ता है इसको ठंडा करने के लिए नीचे यह जाली यह लगी यह जाली यहां से एर क्रॉट्ट होती है पानी ठंडा हो जाता है यही प्रोसेस आगे मतलर रपीट होकर वाइल तक पहुंचाया जाता है एक बात याद रखो मालोच आपने चार के जीपानी बॉइल किया बिजली बनाने के लिए क्यों आपने स्टीम बनानी हैं चार के जीपानी स्टूम जस्ट इमेजन कर लो तो आपको यहां से पानी आया स्टीम ऑई सूपीट से गुचर त्रवायन तक फिर कंडेंसर से होकर कॉली टापर से होकर दोबार आकर चार के जीपानी चार के जीपानी नहीं मिलेगा बाई और इस पानी को कम्पलीट करने के लिए यह जर बर टैंक लगा है जिसे कहते हैं ड किम्निरलाइगिस्ट प्ला रखो यार आप घर में बरतन लेना उसमें पानी डालना उसमें कुछ इंप्यूर्टी एड़ करना वो कभी भी स्टीम नि बनाएगा इसलिए यही प्रसेस में भी इसमें इंप्यूर्टी निकालना पड़ती है अगर इंप्यूर्टी रह गए बीच में तो आपकी स्टीम कभ और यहां से आपका प्रोसेस हो जाता है स्टार्ट पानी को गर्म करने का आगे लागा है वाइल फीड पंप आगे और एक और प्रेशर हीटर लगा है इसका काम भी पानी को गर्म करना होता है इस पानी को इकनोमाइजर तक पहुंचाया जाता है इकनोमाइजर का काम क्या होत है पानी में गर्मी पैदा करता है पानी को और गर्म करता है फिर पहुंचाया जाता है वो आइलर में कि अगर यहां से भी सीधा ठंडा पानी आजाए बॉयलर को दिक्त है यार और कोला आपको कमेंशन करना पड़ेगा जलाना पड़ेगा कोला तब जाके स्ट्रीम बनेगी तो पहले से प्रसेस स्टार्ट करना पड़ते हैं कंपोनेंट लगाना पड़ते हैं जैसे हीटर लगे हाई प्रेशर हीट लगे एकनुमाइजर लगा है एयर प्रीएटर लगा है यह मतलब गर्मी पैदा करता है जादा गर्मी पैदा करता है यह काम होता है एयर प्रीएट कुली टाबित से होकर दबारा लो प्रैसिके जरीए इक नमाज तक पहुंच कर बॉल्ड तक पहुंच गए तो देख लो इस साइकल कहते हम रैंकन साइकल साइकल को और करते हम रेंकन साइकल तो उसी स्टीम को यूज करके वोई डर्वाक पहूंचाए गया दोबार नहीं परसेड बार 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 भार बही तो परसेड होता है और इस पुससेस को कहते हैं वह रैंकर साइकल ऐसे बना जाती है बिजली भाई थरमल पावर प्लांट से और एक बात यहाद रखना इसमें प्योर होता है इसमें कुछ भी इंप्यूर्टी नो हुटती है एक यही प्यूर्टी हो गी आपका steam कभी ने बनेगा कभी ने बनेगी steam यार इस steam से ही rotate होगा आपका turbine और boiler में जो कोईलर जलाया गया उसको यहां पे इस handling plant है और इस storage में रख रख रह रह जाता है इस जो धूल मिटी बनेगी उसकी उसको यहां पे रख जाता है यह तो इतना खास नहीं है में बात यह है समझने की boiler से लेकर cooling tower cooling tower से again पहुंच कर boiler दाता है यह बात है समझने की बाग की नहीं है समझने की यार एक condensation की मुझा है gas state को liquid statement convert करना तो दोस्तों यह था topic कैसा लगा आपको बता देना मेरे को और comment करके पक्का बताना की कैसी रगी आपको वीडियो